हेलो स्टूडेंट, आज हम लोग क्लास टेंथ का chapter ten light reflection and refraction chapter पढ़ रहे हैं हम लोग। चलिए देखते हैं आज हम लोग, आज इसमें हम लोग कौन सा टॉपिक देखेंगे, Spherical Mirror देखेंगे। Spherical Mirror के बारे में पढ़ेंगे। तो हम लोग का Spherical Mirror होता है क्या, चलिए देखते हैं ना। हम लोग का Spherical Mirror क्या होता है, the reflecting surface of a spherical mirror is curve inwards और आउटवर्ड्स। जो Spherical Mirror होता है उसमें जो हम लोग का रिफ्लेक्टिंग सरफेस होता है वो क्या होता है, इन, इनवर्ड्स होता है या तो आउटवर्ड्स होता है। हम लोग आगे समझेंगे, ठीक है। अब चलिए हम लोग देखते हैं। A spherical mirror is that mirror whose reflecting surface is a part of a hollow sphere of a glass. हम लोग का जो Spherical Mirror है वो मतलब कि उसका जो रिफ्लेक्टिंग सरफेस होता है वो क्या है, किसका पार्ट है, एक होलो स्फीयर ग्लास का क्या है, पार्ट है। तो चलिए आप लोग यहाँ देखते हैं, ठीक है। हम लोग को यहाँ पे क्या है, इस, इस स्फेरिकल ग्लास है, ठीक है। यहाँ पे हम लोग इसको क्या करेंगे, कोई चाकू से हम लोग ने इसको क्या किया, मान लीजिए हम लोग ने इसको चाकू से क्या किया, काट दिया। हम लोग ने इसको क्या किया, एक नाइफ से इसको हम लोग ने काट दिया। अब इसमें जब हम लोग ने काटा तो हम लोग को दो, दो क्या मिलेंगे, दो सरफेस मिलेंगे। एक इस टाइप से देखिए कैसे मिलेंगे, इसको काटेंगे तो एक हम लोग का इधर मिलेगा, ऐसे सरफेस मिलेगा, ऐसे ना, ऐसे सरफेस मिलेगा हम लोगों का। हम लोग का दो सरफेस मिलेगा, ठीक है। एक, एक मिलेगा इधर इनवर्ड्स हो जाएगा हम लोग का, एक हो जाएगा आउटवर्ड्स, ठीक है। इनवर्ड्स वाला को हम लोग क्या कहते हैं, हम लोग को मतलब कि दो पार्ट में पड़ जाएगा, एक हो जाएगा Convex Mirror और एक हो जाएगा Concave Mirror. तो हम लोग उसको आगे हम लोग पढ़ेंगे, उससे पहले हम लोग चलिए और कुछ देख लेते हैं इसमें। जैसे कि हम लोग के इस क्या हम लोग का स्फेरिकल है, इसको हम लोग ने, हम लोग यहाँ पे क्या किया, हम लोग ने इसको यहाँ से एक हम लोग का प्रिंसिपल एक्सिस गया, ठीक है। हम लोग का प्रिंसिपल एक्सिस होता है, यहाँ जो सेंटर, यहाँ पे हम लोग का क्या पॉलिश किया हुआ है, ये क्या हम लोग का पॉलिश किया हुआ है, इसको हम लोग, इसका सेंटर को हम लोग पी पी नाम देते हैं, इसको बोलते हैं हम लोग पोल, क्या बोलते हैं, पोल। अब हम लोग को यहाँ पे एक सेंटर उसको सी नाम दिए, और इन दोनों के बीच का जो बीच का जो मिड पॉइंट होगा, ठीक है, दोनों के बीच का, उसको हम लोग कहेंगे एफ, कैपिटल एफ। और एफ से पोल के बीच का हम लोग को जो डिस्टेंस होता है उसको हम लोग क्या कहते हैं, स्मॉल एफ करते हैं, ठीक है। और पी से पी से सी के बीच का जो डिस्टेंस होता है उसको हम लोग आर कहते हैं, क्या कहते हैं, आर, रेडियस, रेडियस कहते हैं, ठीक है। फिर से समझिए, ये हम लोग का इधर क्या किया, पॉलिश किया हुआ, ठीक है, पॉलिश किया हुआ। अब देखिए इसके मिड को हम लोग क्या कहेंगे, पोल कहेंगे, जिसको हम लोग पी से डिनोट करते हैं, कैपिटल पी से। अब देखिए इस, इस स्फीयर का जो सेंटर, इसको हम लोग क्या कहेंगे, हम लोग सेंटर ऑफ कर्वेचर कहेंगे। अब यहाँ पे पोल से सेंटर के बीच का जो डिस्टेंस, डिस्टेंस है उसको हम लोग क्या कहेंगे, रेडियस कहेंगे। और इसके बीच का पॉइंट, किसके, पोल और सेंटर के बीच का पॉइंट को हम लोग फोकस कहते हैं, क्या कहते हैं, फोकस कहेंगे। और फो, फोकस और पोल के बीच के डिस्टेंस को हम लोग क्या कहेंगे, फोकस ऑफ लेंथ कहेंगे, क्या कहेंगे, फोकस ऑफ लेंथ कहेंगे। और एम से एन यहाँ के डिस्टेंस को हम लोग क्या कहेंगे, अपार्चर कहेंगे, क्या कहेंगे, अपार्चर। और जो आर होता है वो किस कितना होता है, टू एफ होता है, यानी कि ये जो हम लोग का क्या है, फोकस ऑफ लेंथ होता है, इसको टू टाइम्स हम लोग क्या करेंगे, टू से मल्टीप्लाई करेंगे तो हम लोग का क्या हो जाएगा, रेडियस आ जाएगा, ठीक है। अब देखिए इस पे जो हम लोग का Spherical Mirror होता है ना, वो हम लोग का यूज़ कहाँ कहाँ होता है, जैसे कि आ, गाड़ी, गाड़ी सब आपने देखा होगा ना, गाड़ी, आ, कार हो गया आपका, कार हो गया, और फिर क्या हो गया, बाइक हो गया, उनमें इस सबका यूज़ क्या होता है, ठीक है। आप चलिए यहाँ पे देखते हैं, जब तक हम लोग इस ये कब बनता है, हम लोग को कैसे बनता है Convex Mirror और Concave mirror हम लोग किसको कहेंगे, वो चलिए देखते हैं इसके पार्ट को, ठीक है। Type of Spherical Mirror कितने टाइप्स के होते हैं, टू टाइप्स के, कौन कौन से, Convex Mirror और Concave mirror. तो देखते हैं हम लोग Concave mirror और Convex Mirror किसको बोलते हैं। जब हम लोग क्या करते हैं, Spherical Mirror को काटते हैं, ठीक है, काटते हैं तो हम लोग का दो पार्ट, एक ऐसा पार्ट आता है, एक ऐसा पार्ट आता है और एक ऐसा पार्ट आता है, ठीक है। अब देखिए जिसका हम लोग क्या करेंगे, एक का हम लोग इधर में क्या कहें, पॉलिश कर दिए, क्या कर दिया हम लोग ने, पॉलिश कर दिया। तो इसका रिफ्लेक्टिंग, जो रिफ्लेक्टिंग सरफेस होगा वो कौन सा होगा हम लोग का, इसका इनवर्ड, इनवर्ड होगा, ठीक है। क्या होगा, इनवर्ड होगा, उसको हम लोग क्या कहेंगे, Concave mirror, ठीक है। जिसका रिफ्लेक्टिंग सरफेस क्या होता है, इनवर्ड होता है, उसको हम लोग क्या कहेंगे, Concave mirror कहेंगे। और फिर यहाँ पे देखिए इसका हम लोग ने क्या किया, पॉलिश को अंदर कर दिया। अब इसका जो रिफ्लेक्टिंग सरफेस है वो क्या है, आउटवर्ड, इसको हम लोग क्या कहेंगे, Con-, Convex Mirror कहेंगे, ठीक है। अब हम लोग ने उसको वहीं यहाँ पे लिख दिया, ठीक है। Convex Mirror और Concave mirror में अंतर क्या है जो आपसे पूछा जा सकता है। Convex Mirror किसको बोलते हैं, जिसका रिफ्लेक्टिंग सरफेस, ठीक है, याद रखिएगा, जिसका रिफ्लेक्ट, सॉरी Convex Mirror ना, Convex Mirror जिसका रिफ्लेक्टिंग सरफेस क्या होता है, आउटवर्ड होता है, ठीक है, आउटवर्ड होता है। इसके इनवर्ड में क्या होता है, हम लोग इसके अंदर में क्या क्या होता है, पॉलिश क्या होता है, और इसका रिफ्लेक्टिंग सरफेस आउटवर्ड होता है। और क्या होता है, देखिए Concave mirror क्या होता है, Concave mirror में इसका जो रिफ्लेक्टिंग सरफेस होता है वो क्या होता है, इनवर्ड होता है, और बाहर में इसके क्या होता है, पॉलिश क्या होता है, पॉलिश क्या होता है, याद रखिएगा। और हम लोग Convex Mirror को डाइवर्जिंग मिरर भी कहते हैं और Concave mirror को कन्वर्जिंग मिरर भी हम लोग कहते हैं। सो स्टूडेंट, इस वीडियो में हम लोग इतने ही, इतना ही टॉपिक के बारे में देखेंगे और, और आगे टॉपिक हम लोग नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे। सो स्टूडेंट, वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए और इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.